यहां बड़ी संख्या में हमारी माताए बहने आथिरवाद देने के लिए आई है साथियों आपका प्यार आपका उत्सा मैं भली भाति समझ सकता हूँ साथियों हमारी सरकार ने महिलाओं बैनों बेटियों की गरिमा उनके स्वास उनका जीवन आसान बनाने को सर्वोच्च प्रात्विक्ता दिये स्वच्च भारत अभ्यान से तेलंगरा की लाखों गरी मातों बेटियों को सम्मान का जीवन मिला है हुझवला योजना से मिले मुक्त गैस कनेक्शन से तेलंगरा की लाखों गरी बेटियों को दूए से मुक्ति मिली है मात रुत्व के समय पोसन से लेकर टिका करां तक की सुविदाओं को हमने तेलंगना के गाउं गाउं तक पहुँचाया है हरला भारती तक पहुँचाया है इसी का परड़ाम है कि आज बेहनों बेटियों का स्वास्त भी सुदर रहा है और उनके जीवन पर संकट भी कम हुआ है भारत में पहली बार पुरुशों की तुल्ना में मैलाओं की संख्या अधिक हुई है भाई और बैनों हम इसी किवीश्वी सदी में देश की नारी शक्ति को रास्त शक्ति बनाने का इमानदार प्यास कर रहे हैं हाली में आई एक रिपोर्ट के मताबिक बैंकों में जमा दनराशी में महिलाओं की हिस्सेदारी तेजी से बढ़ रही है ग्रामीन महिलाओं के मामले में यह आंकड़ा और भी ज़्यादा है सर्वे बताते हैं कि आज हमारी बैनों की संपत्य में हिस्सेदारी भी बढ़ी है और परिवार के आर्थिक फैसलों में पूछ भी बढ़ रही है यह इसलिए संपव हो रहा है क्योंकि हमने बैनों को बैंकिंग से जोड़ा देश की अर्थ ववस्ता में बेटियों की सिधी सक्रिय भागिदारी को प्रुशाहित किया आपके प्यार के लिए मैं आपका अभी नंदन करता हूँ दन्यवास करता हूँ साथियों जंदन योजना के तहट पूरे देश में पैतालीस करोर बैंक खाते खोले गए जिस बैसे एक करोर से ज़्यादा जंदन बैंक खाते तेलंगरा में खुले है इन जंदन खातों में पच्पन प्रती सच अधिक खाते महिलाओं के हैं इसी तरह जो मुद्रा लोन दिये गए है उस मैं से दो तिहाई से अधिक लोन महिलाओं को दिये गए है स्टेंड अप इंडिया के तहट दिये गए लोन में से अच्छी प्रती सच्च अधी महिलाओं को दिया गया है यहां तक की रेड़ी ठेले पट्री वाले देश के लाखों साथ्यों को भी केंद्र सरकार ने बैंकों से जुड़ा है पी-एम स्वनिदी योजना के तहट तेलंगिरा में के भी हजारों साथ्यों को मदद मिली है भाई और बैनों तेलंगिरा भारत में रीसर्ट और इनोवेशन का भी एक बड़ा केंद्र है कोरोना काल में वेक्सिन को लेकर दूसरे साज और सामान को लेकर जो काम यहां हुआ है उसने पूरी दुनिया में करोड़ों जीवन बचाने में मदद की है बीते आठ वर्सों से केंद्र सरकार इस एको सिस्टिम को ससकता करने के लिए बड़े स्थर पर प्रयास कर रही है हाइदराबाद में आदूनिक साइंस सिटी बनाने के लिए भी बाजपाद सरकार गंबीर प्रयास कर रही है कुछ समय पहले नेशनल एनिमल रिसोर्ट फैसिलिटी पर बायो मेडिकल रिसर्ट जैसा आदूनिक रिसर्ट सेंटर हाइदराबाद में तैयार हो चुका है साथियों भाजपाद सरकार सिर्फ टेक्नोलोजी और इन्योवेशन के रिपोजेक्ट जी नहीं मना रही बलकि गरीव और गामिल परिवारों के बेटे बेटियों के प्रतिवा को भी फोत्सान दे रही है नई रास्त्रिय सिछानीती में हमने थानिय भाता में पढ़ाई को प्रत्विक्ता दी है अब आप ही बताईए जब तेलुगों में टेक्नोलोजी और मेडिकल की पढ़ाई होगी तो तेलंगडा के गाओं की गरीब परिवार के माताओं के सपने सच हो करके रहेंगे की नहीं रहेंगे इससे आत्म निर्बर भारत के निर्माण के लिए टैलेंड का पुल बड़ा होगा या नहीं होगा भाई यर्बहनों आत्मा निर्बर भारत अभियान को रामा गुन्नम खाजकार खाना भी ससक्त कर रहा है आप सभी ये जानते हैं कि बीते दसकों में देश के जो अनेक खाजकार खाने बंद हुए थे उनमेंसे ये भी एक था 2015 में हमने इसको फिर से चालू करने के लिए काम सुरू किया लगवग साठे च्छे हजार करों प्यका निवेश किया अब यहां फर्टिलाइजर का उत्मादन सुरू हो चुका है बहुत जल्द इसको भी रास के लिए समर्पित कर दिया जाएगा ये तेलंगरा के किसानों के लिए बारत के किसानों के लिए कितनी बड़ी सुविदा है इसका आप अंदाज लगा सकते हैं इसे खात पर हमारी मिदेशी निरपरता कम हो जाएगी भाई और भेनो हमारा निरंतर प्रयास है कि तेलंगरा के किसानों का जिवन आसान हो उनको अपनी उपच का अधिक से अधिक लाब मिले तिलंगना में पानी से जुड़े लगबाग 35,000 करोड़े से अधिक के पांच बड़े प्रोजेक्ट पर केंदर सरकार काम कर रही है बीते 6 सालों में केंदर सरकार ने तिलंगना के धान किसानों से लगबाग एक लाग करोड रुपिय का धान खरी रहा है धान किसानों को लागद का डेर गुणा पैसा भी दिया है इस बार भी धान की MSP में 80 रुपिय की वृद्धिकर उसे 2000 रुपिय प्रतिक विंटल से जादा कर दिया गया है बाई और बैनों खेती हो या उद्योग हर सेक्टर के विकास के लिए आदलिक इंफ्रासेक्टर बहुत आवश्चक है तेलांगरा का गाह हो या शायर आदलिक कनेक्टिमिटी इंफ्रासेक्टर के लिए बाजपा के नेतृत्वबाली केंद्र सरकार अबुत्पुर्वद काम करकर रही है हाइदराबाद में याता यात और सुगम बनाने के लिए केंदर सरकार पंदरा सो करोड रुप्य की लागत से चार और छे लेन के कई फ्लाइ ओवार और एलिवेटेड कॉरिडर बना रही है इस हाइटेक सिटी में जाम की परेशानी कम करने के लिए केंदर सरकार 350 किलोमेटर परीगी की रीजिनल रिंग रोड भी बनाने जा रही है भाई और बेनों हमारा प्रयास है कि तेलंगना के कौने कौने तक बहतरीन किनेक्टिविटी पहुँचे पिछले आठ वर्षों में तेलंगना में नेशनल हाइवे की लंबाई दो गुणी हो चुकी है दो हजार चौदा में तेलंगना राज्य में लगबग पचीस सो किलोमेटर के नेशनल हाइवे थे आज पाथ हजार किलोमेटर लंबा नेटमर्क है शहर ही नहीं गामों को भी नेशनल हाइवे से जोडते हुए दो हजार साथ सो किलोमेटर से दिक्की सडके बनाई जा चुकी है पी-एम ग्रामिंट सडक योजरा के तीसरे फेक के तहट लगबग डाई हजार किलोमेटर की नई सडकों के लिए भी एक हजार साथ सो करोड रुपे से दोख स्विकृत किये गए है इसी प्रकार रेलवे में भी बीते आठ वर्सों में तेलंगना के लिए इक तीस हजार करोड रुपे से दिक्के प्रोजेक्ट स्विकृत किये गए हैं लगबाक एक सो असी किलोमेटर की नई रेल लाइन तेलंगना में बिछाई जा चुकी है साथियों आत्म दिर्भरता की बात आती है तो मैंने हमेशा फाइव एप की बात की है फार्म टू फाइवर फाइवर टू फैक्टरी फैक्टरी टू फैशन और फैशन टू फरेल ये बात मैं कह रहा हूँ इसी सोच के तहट हमने तै कि टेक्स्टाइल में देश के एक्पोर्ट को बढाने के लिए हम देश में साथ मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क बनाएंगे टेक्स्ट्राइल पार्क जब लगता है तो किसान को भी फाइदा होता है मद्दूर को भी काम मिलता है व्यापार कारोबार भी फलता भुलता है इन में से एक मेगा टेक्स्टाइल पार्क का निर्मान तेलंगरा में भी होने वाला है ये टेक्स्टाइल पार्क यहां बन जाएगा तो तेलंगरा के किसानों को तो लाब हो गाई जहां हजारों नव जवानों के लिए रोजगार के नए अवसर बनेंगे साथियों हैद्राबाद बेश की आत्मन निर्वरता का बेश के आत्मन इस्वात का प्रमुक सेंटर है तेलंगना के दूसरे शहरों और गावों में भी असीम सामर्त है यहां के खेतों में यहां के किसानों के पास देश और दुनिया को देने के लिए बहुत कुछ है यहां प्रकुरते ने भी कोई कमी नहीं रखी है मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ कि जब तेलंगना में बाजपा की डबल इंजिल सरकार बनेगी तो तेलंगना के शहर तेलंगना के हर गाव विकास के लिए यहां और तेजी से काम होगा हमें सबको पॉजिटिविटी से जोडना है सबको विकास से जोडना है तेलंगना के विकास की गति को हमें और तेज करना है सबका प्रयास से ही हम तेलंगना को विकास के नए सिखर पर ले जा सकते हैं मेरे प्यारे तिलंगला के भाईयो बेनों विशेश कर मेरी माताए बहने विशेश करके मेरे जोच से भरे नौजवान आप इतनी बड़ी संख्या में हम सब का आशिरवात देने के लिए आए हैं इसलिए मैं रिदेश है झाल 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 झाल